हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं anant sir वशिष्ठ और स्वागत करता हूं आपका इस प्यारे से channel that is Engineers Adda247 पर। Airport authority of India ATC का एग्जाम होकर के चुका था 27 दिसंबर 2023 पर और उसका रिजल्ट भी आउट हो चुका है। अभी एटीसी ने ऑफिशियल वेबसाइट पर उन कैंडिडेट्स के नेम के साथ, इससे पहले जब रिजल्ट आया था उसमें केवल रोल नंबर्स मेंशन थे, नेम के साथ अनाउंस कर दिया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और अदर जो नेक्स्ट राउंड के टेस्ट वगैरह हैं वो टेस्ट किस कैंडिडेट के किस डेट को होने हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर आ, मैं आपको मेंशन कर देता हूँ कि ये जो वेन्यू है जहाँ पर आ, ये आगे का प्रोसेस होने वाला है, ऑल इंडिया किसी कहीं से भी कोई भी कैंडिडेट होगा उन सब के लिए board room A block third floor airport authority of India corporate headquarter Rajiv Gandhi Bhavan Safdarjung airport new Delhi. तो न्यू दिल्ली में होने वाला है। तो चाहे नॉर्थ ऑफ इंडिया से आप बिलोंग करते हो या साउथ इंडिया से बिलोंग करते हो, आपका जो नेक्स्ट राउंड होने वाला है ये यहाँ पर दिल्ली में ही होने वाला है, न्यू दिल्ली में होने वाला है। तो ये नेम के साथ रोल नंबर, नेम और कौन सी डेट को किस टाइम पर आपका रिपोर्टिंग है, सब कुछ मेंशन है। तो मैं इस पीडीएफ का लिंक भी जो है नीचे डलवा दूंगा, आप कमेंट सेक्शन में जाकर के इसको डाउनलोड करके अपना नेम चेक कर सकते हैं, डेट और टाइम चेक कर सकते हैं, और नहीं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आपको ये पीडीएफ भी जो है मिल जाएगा। <clears throat> तो ये यहाँ पर अगर हम देखें तो टोटल 496 वैकेंसी थी, कितने कैंडिडेट्स को कॉल किया है यहाँ पर। तो टोटल अगर हम कैंडिडेट्स की बात करें तो नेक्स्ट राउंड के लिए कॉल करने वाले जो टोटल कैंडिडेट्स हैं वो है 683, मींस 496 से करीब करीब यहाँ पर 200 के आसपास कैंडिडेट्स को एक्स्ट्रा कॉल किया गया है। ठीक है, हालांकि चांसेज अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि कुछ कैंडिडेट्स के चांसेस वेटिंग लिस्ट में रहने के हो सकते हैं और कुछ कैंडिडेट्स को मेडिकल या अदर एग्जामिनेशंस में हो सकता है कि आउट होना पड़ जाए, तो इसलिए एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स को यहाँ पर इन्होंने जो है कॉल किया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर बात करेंगे हम कि नेक्स्ट जो राउंड है उसमें होना क्या है। तो with reference to application for the post of this, यहाँ पर अब होने वाले हैं क्या क्या, एप्लीकेशन वेरिफिकेशन। तो एप्लीकेशन वेरिफिकेशन में जो आपने एप्लीकेशन में सब कुछ जो मेंशन किया था वो सही में है नहीं है, तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाना है, पासपोर्ट साइज फोटो लेकर के जानी है, आपका जो डिग्री थी उस डिग्री का में फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स था उसके प्रूफ के लिए जो है आपको प्रूफ लेकर के जाना है। तो वो सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर होने वाले हैं, एज वेरिफिकेशन होने वाला है, उसके अलावा फिजिकल मेडिकल एग्जामिनेशन होने वाला है, साइकोलॉजिकल असेसमेंट होने वाला है, साइको एक्टिव सब्सटेंस टेस्टिंग होने वाला है, मतलब कहीं आप किसी ऐसे सब्सटेंसेस को यूज में लेने के आदी तो नहीं है, लाइक जिनको हम ड्रग्स बोलते हैं, तो वो यहाँ पर चेक होने वाला है, टेस्टिंग होने वाली है। और उसके अलावा वॉइस टेस्ट होने वाला है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो चीज़ यहाँ पर रहने वाली है वो psychological assessment and voice test, बस यही थोड़ा सा है जो जिसके लिए आपको थोड़ा सा प्रिपेयर होना है। तो वॉइस टेस्ट में कुछ नहीं, वॉइस टेस्ट में आपको कुछ चीज़ें बुलवाई जाएंगी, कुछ बोलने के लिए दिया जाएगा और चेक किया जाएगा कि आप उनको प्रोनाउंस सही तरीके से कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, कि सुनने वाला उसको सही से समझ पाता है या नहीं समझ पाता है। तो बस एक छोटा सा ये चीज़ होगा। हो सकता है कुछ लोग जो यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड हैं उनको फॉलो नहीं कर पाए तो उन्हें आउट होना पड़े। तो यहाँ पर मेंशन भी है इसी पीडीएफ में कि क्या क्या मेडिकल स्टैंडर्ड्स हैं, लाइक बीएमआई इतने से ज़्यादा इतने पर होने पर कुछ टेस्ट करवाने हैं आपको। तो वही मेडिकल एग्जामिनेशन में क्या क्या होगा वो आपको मेडिकल ऑफिसर से लेकर के जाना होगा और मेंशन भी है, मैं आप आपको आगे शो भी कर दूंगा कि ये सारी जो भी डेटा है इन डेटा को आपको क्लोज एनवलप में मेडिकल ऑफिसर जो है वो आ, करने के बाद देगा, है ना। तो फिजिकल मेडिकल एग्जामिनेशन में यहाँ पर क्या है, shortlisted candidate are required to undergo the physical medical examination which has to be carried out as per pre employment medical examination form for JE ATC candidates enclosed as annexure one. तो एनेक्सर वन में वही सारा मेंशन है, कौन कौन सी चीजें क्या क्या आपको मेडिकल एग्जामिनेशन में जो है मेडिकल ऑफिसर से जो है टेस्ट करवा करके और फिर आ, करवाना है ना। Candidates are required to submit all medical documents with reports. तो ये मेडिकल डॉक्यूमेंट्स की जो रिपोर्ट है ये आपको सबमिट करनी है। ऐसा नहीं होगा कि आप वहां पर जाएंगे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में और वहां मेडिकल एग्जामिनेशन आपका किया जाएगा, ऐसा नहीं, बल्कि आपको ये मेडिकल रिपोर्ट्स मेडिकल ऑफिसर से बनवा करके ऑथराइज्ड मेडिकल ऑफिसर जो गवर्नमेंट वाले होते हैं उनसे बनवा करके और फिर लेकर के जाना होता है। बाकी आप डिटेल में इस पीडीएफ में और अच्छे से देख सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें साइकोएक्टिव सब्सटेंस टेस्टिंग में तो लाइक यहाँ पे कोकेन बा ये जो भी डिफरेंट डिफरेंट है, कुछ इनमें कुछ मेडिसिन हैं, हो सकता है जो भी है, तो ये इनका टेस्ट जो है किया जाएगा वहाँ ये होना चाहिए। मतलब functional requirements for PWD candidates के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं जिन्होंने फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए फिल किया है वो है। अब एप्लीकेंट वेरिफिकेशन में क्या होगा, candidate have bring the following certificates in original, original आपको लेकर के जाना है, कॉल लेटर लेकर जाना है, एडमिट कार्ड लेके जाना है, जो आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था उसका एडमिट कार्ड जो आपको मिला होगा, है ना। कुछ लोग अभी रिजल्ट आया था तो बोल रहे थे कि हमारे पास तो एडमिट कार्ड ही नहीं है, रोल नंबर ही ध्यान नहीं, हम कहाँ से देखें, तो यार संभाल के रखना होता है। बाकी आपको मेल पर जरूर मिल जाएगा, मेल पर भी नहीं मिलता है तो लॉगिन का आपको पासवर्ड वगैरह होता है, तो हो सकता है वहां से आपको मिल जाए जब आपने सबसे पहले अप्लाई किया होगा, ठीक है। आ, उसके अलावा क्या लेके जाना है, professional qualification, experience social category, जो आपकी कैटेगरी है वो आपको लेके जाना है। अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड हो तो डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट लेके जाना है, और मेडिकल फिटनेस जो एनेक्सर वन में अटैच्ड है वो सत्यापित करके आपको लेकर के जाना है। सर्टिफिकेट्स में अगर हम बात करें तो सेकेंडरी स्कूल के मार्क्स जो है लेकर के जानी है as a date of birth, higher secondary marksheet लेकर जानी है एंड सर्टिफिकेट ये फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है कि नहीं उसको चेक करने के लिए। बैचलर्स और पीजी डिग्री की सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, year wise consolidated marksheet of bachelors और पीजी डिग्री आपको लेकर के जाना है। Physics and mathematics as subjects are not specifically mentioned in the marksheet, the candidate required to submit a certificate. अगर किसी के आपके मार्कशीट में जो आपने बीटेक किया है या बीएससी किया है या और जो भी एलिजिबिलिटी थी उनमें अगर physics and mathematics subjects mention नहीं है तो आपको यूनिवर्सिटी से ऐसा सर्टिफिकेट बनवा करके लेकर के जाना है। तो बनवा लेना भाई, ज़्यादा टाइम है नहीं, बाईस तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, है ना। तो इतने समय में जो भी सारी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको फुलफिल करके आपको लेकर के जाना है। तो ये और बाकी बहुत सारे यहाँ पर नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, लाइक अगर कोई प्रेजेंट में कहीं किसी जगह पर वर्क कर रहा है तो उसका नॉन एम्प्लॉयमेंट, जनरली कहीं गवर्नमेंट सेक्टर में वर्क कर रहा है तो उस केस में जरूरत पड़ती है, प्राइवेट सेक्टर में इसकी कोई ज़रूरत पड़ती नहीं है, बशर्ते कि आपने कोई बॉन्ड वगैरह नहीं फिल किया हो। ओरिजिनल में आपको मेडिकल डॉक्यूमेंट्स जो अभी बताया वही लेके जाना है। Duly filled form of assessing functional requirements for person with disability के लिए लेके जाना है। Duly filled three separate attestation form लेके जाना है। चार पासपोर्ट साइज फोटो लेकर के जानी है। बाकी और भी यहाँ पर जो है आ, सारी जो है जो भी डिटेल्स हैं वो मेंशन है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये आपको एक फॉर्म भी जो है फिल करके लेके जाना है और इसमें पासपोर्ट साइज फोटो लेकर के जानी है। ये सारा सब कुछ पहले से करके लेके जाना है क्योंकि वहां पर इतना टाइम नहीं होगा कि आप बैठ करके ये सारी चीज़ें करते रहें, ठीक है। तो <clears throat> ये सारा जो है बहुत सारे यहाँ पर डिटेल्स हैं, नंबर ऑफ पॉइंट्स हैं, तो ये सारे आपको को मेंशन करके लेकर के जाना है, डिक्लेयर करके सेल्फ डिक्लेरेशन अटैच करके लेकर के जाना है। मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए जो था पार्ट वो यहाँ पर क्या क्या है वो to be filled by medical examiner. Medical examiner मैंने वही बोला, ऑथराइज्ड गवर्नमेंट मेडिकल ऑफिसर जो होते हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। और और भी डिफरेंट डिफरेंट ये सारी जो हैं जो जो फिल करवाने आई एग्जामिनेशन और डिफरेंट जो एग्जामिनेशन हैं वे मेडिकल एग्जामिनर जो है वो करके आ, दो ear nose throat and and so on जो है यहाँ पर रहेगा। तो ये सब यहाँ पर बात रही। <clears throat> आ, तो काफ़ी लंबा चौड़ा ये पीडीएफ है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन भी हैं। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में फिजिकल एंड मेंटल रिक्वायरमेंट्स होंगी, यहाँ पर ये सब चीज़ें मेंशन है कि बीएमआई इतने से ज़्यादा ऊपर कम होने पर और भी जो टेस्ट करवाने होंगे वो सारे पॉइंट्स जो है यहाँ पर मेंशन है, क्या क्या आपको करवाने होंगे। विजुअल रिक्वायरमेंट्स जो हैं आपकी आई साइट के लिए वो सारी जो है यहाँ पर मेंशन है। तो आप चेक भी कर सकते हैं, हो सकता है कि आप इन पर्टिकुलर किसी रिक्वायरमेंट में फुलफिल नहीं हो पा रहे हो, इसको देख सकते हैं। और अगर आपकी क्वेरी रह जाए फिर भी नहीं समझ में आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं मैं इसको अच्छे से डीप में जा करके आपकी उन क्वेरीज के लिए, और फिर कोई भी क्वेरी होगी तो जरूर कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करने का ट्राई करूंगा, या फिर रिक्वायरमेंट हुई तो वीडियो भी लेकर के आऊँगा, ठीक है। तो अब वॉइस टेस्ट के लिए प्रिपरेशन की जरूरत है और इन सब डॉक्यूमेंट्स जो हैं इनकी इस इनकी गैदरिंग की जरूरत है। वॉइस टेस्ट में प्रिपरेशन की मतलब तो खैर कोई बात नहीं है, मतलब जो हो आप नेचुरली वही हो, वही जाकर के आपको अपने आप को प्रेजेंट करना है, बट कॉन्फिडेंस के साथ जाकर के अपने आप को प्रेजेंट करना है। सो, जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पर छह सौ छियासी, छह सौ तिरासी कैंडिडेट्स जो हैं उन सब के लिए ऑल द बेस्ट आपके कमिंग जो इंटरव्यू सेशंस हैं उन सब के लिए। और बाकी जो अपीयर हुए थे इस बार लेकिन वो इस लिस्ट में शामिल नहीं हो पाए उन सब के लिए all the best for next upcoming vacancies. तो भाई लगे रहो, वैकेंसी आनी है, कंफर्म है। और अभी एक रिप्लाई भी आया था, जो सदन में रिप्लाई किया गया था कि एटीसी के लिए बहुत सारी वैकेंसीज जो हैं फिल हुई हैं, लेकिन बहुत सी अभी भी फिल्ड नहीं हुई हैं। तो उनके लिए जैसे ही ट्रेनिंग सेंटर्स जो हैं, ट्रेनिंग अभी स्टार्ट होगी, ट्रेनिंग सेंटर्स का ऑक्यूपेशन ऑक्यूपाई जो है वो ख़त्म होगा, मतलब वैकेंट होंगे, तो नई वैकेंसीज के लिए भी जो है मार्ग खुलता रहेगा। तो प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहिए। आई होप जल्दी से नेक्स्ट अपकमिंग वैकेंसी आपकी क्लियर हो जाए और एटीसी मतलब एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी जिसको आप कह सकते हैं। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए all the best, bye bye, take care.